अब इसके आगे हम लोग अभिलेख पे चलेंगे तो यहाँ तक कि आपकी चीज़ें क्लियर हो चुकी होगी। अभिलेख में देखेंगे, <clears throat> ठीक है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है रामगढ़ की पहाड़ी। रामगढ़ की पहाड़ी में आपको पता है सीता बेंगरा केव एंड ठीक है, जोगीमारा केव, ठीक है, are located at Ramgarh hills, ठीक है, और ये जो है आपका सरगुजा जिले के अंतर्गत आता है। तो अगला आपका रहेगा किस पे बात करनी है अब हमें, ठीक है, अभिलेख पे। तो दो मैंने अभी गुफाओं का नाम लिया है, जोगीमारा, जोगीमारा और फिर आपका हो जाएगा सीता बेंगरा। ये दोनों गुफाओं में जो लेख लिखे हुए हैं, इनके जो इनके दीवारों पे जो लेख लिखे हुए हैं, इसको आप सबसे पहले समझेंगे समझेंगे। ये जो है दो चीज़ों पे है, एक है आपके इसकी भाषा, ठीक है, पाली है, और इसकी लिपि ब्राह्मी है, ठीक है। और इनकी पाली भाषा और ब्राह्मी लिपि में यहाँ पे लेख लिखे हुए हैं। और ये जो आ, हमने कहा है कि भाषा है, ठीक है, आपकी पाली भाषा है और ब्राह्मी लिपि है, ये दोनों मौर्यों से संबंधित हैं। तो इस लेख के माध्यम से यहाँ समझा जा सकता है कि ये मौर्य काल से संबंधित है। तो इस प्रकार इनके अभिलेख कहाँ से प्राप्त होते हैं, ठीक है, अभिलेख प्राप्त होते हैं आपके रामगढ़ की पहाड़ी से। रामगढ़ पहाड़ी कहाँ पर स्थित है? सरगुजा में स्थित है, ठीक है। तो सबसे पहले डालेंगे रामगढ़ की पहाड़ी, ठीक, रामगढ़ की पहाड़ी यहाँ पे देखेंगे तो एक एक करके हम लोग देखेंगे, इसके अंतर्गत दो चीज़ें भी आती है, इसको भी देख लेंगे, ठीक है, अलग अलग करके ही देख लेते हैं। इसके अंतर्गत दो गुफा है, एक कौन सा है आपका जोगीमारा गुफा, ठीक है, जोगीमारा गुफा, यहां तक क्लियर हुआ। दूसरा चीज कौन सा है आपका सीता बेंगरा गुफा, ठीक, सीता बेंगरा गुफा। इनके बारे में एक एक करके हमें अब डिटेल देखना है। तो रामगढ़ की पहाड़ी देखेंगे, रामगढ़ के पहाड़ी के बारे में दो चीज आपको याद रखना है। पहला क्या, सबसे पहले देखेंगे फेयर, ठीक है, मतलब मेले। यहाँ पे जो है, ठीक है, आषाढ़ माह के प्रथम दिवस को भव्य मेले का, ठीक है ना, भव्य मेले का आयोजन होता है। कब होता है? आषाढ़ माह के जो आपका हो जाएगा फर्स्ट डे को। तो मैंने कहा है यहाँ पे मेले देखेंगे, ठीक है, सबसे पहले <clears throat> जिसे हम लोग क्या कह रहे हैं फेयर, तो ये हो जाएगा आपका मेले या फिर मेला लिख लो यहाँ पे, ठीक। Organised on the first day of Ashadh month, इसको आपको नहीं भूलना है। इसे जो है, ठीक है, आषाढ़ मंथ के या फिर आषाढ़ माह के पहला दिन, कब कहा मैंने, फर्स्ट डे, पहला दिन आयोजित किया जाता है, इसको आपको नहीं भूलना है। सेकंड चीज इसके बारे में याद रखना है, ठीक है, कालिदास की एक रचना है मेघदूतम, ठीक है, तो कालिदास की रचना मेघदूतम, ठीक है, इससे संबंधित है, रामगढ़ के पहाड़ी संबंधित है। मेघदूतम में भी रामगढ़ की पहाड़ी का उल्लेख है। और ये जो मेले हमने बात की है ना अभी कि आषाढ़ माह के फर्स्ट डे, फर्स्ट डे जो है यहाँ पे आ, मेले के आयोजन होता है, ये भी ठीक है ना, कालिदास की जो रचना है मेघदूतम से संबंधित है। तो ये दो फैक्ट आपको यहाँ पे याद रख लेनी है, ठीक। अब इसके बाद मैंने कहा है कि Jogimara cave and Sita Bengra cave, ठीक है, are located at Ramgarh hills, ठीक है, ये रामगढ़ की पहाड़ी है, इसको आपको नहीं भूलना, ये गुफा नहीं है, पहाड़ी है। इसके अंतर्गत दो गुफा है, मैंने कहा है इसके अंतर्गत दो गुफा है, जोगीमारा गुफा और क्या आपका हो जाएगा सीता बेंगरा गुफा। तो ये दोनों गुफा कहाँ पे स्थित है? रामगढ़ की पहाड़ी में स्थित है। और रामगढ़ की पहाड़ी के बारे में दो फैक्ट आपको याद रखना है। हालांकि यहाँ भी जो भी फैक्ट है वो रामगढ़ की पहाड़ी का ही फैक्ट है, क्योंकि इसके अंतर्गत ही है, लेकिन इस, इसके बारे में स्पेशल आपको देखना है, विशेष चीज़ देखना है, इसके बारे में क्या विशेष है, इसके बारे में क्या विशेष है। तो सबसे पहले हम लोग जोगीमारा की गुफा के बारे में देखते हैं। यहाँ पे दो चीज़ आपको देखना होगा। एक, ये मौर्यों की पुरातात्विक धरोहर है और इसे वरुण मंदिर भी कहा जाता है, ठीक है। तो इसमें दो चीज़ आपका समाहित हो जा रहा है। सबसे पहले मैंने कहा है कि it is an archaeological heritage, ठीक है, which is also called the Varun temple. एक इसको आपको देखना है। तो जोगीमारा की गुफा ये मौर्यों की पुरातात्विक, ठीक, पुरातात्विक धरोहर है, ठीक है। और सेकंड चीज मैंने कहा है इसे और वरुण मंदिर, ठीक है, वरुण मंदिर भी कहा जाता है, ठीक है। तो ये पुरातात्विक धरोहर है किनके? मौर्यों की, और इन्हें वरुण मंदिर भी कहा जाता है। अब इसके दीवारों पे देखेंगे, जोगीमारा गुफा के दीवारों पे, ठीक है, एक लेख है। उस लेख में एक प्रणय गाथा का वर्णन मिलता है, जो कि, ठीक है, प्रणय गाथा जो कि प्रेम कथा है एक प्रकार से, एक प्रकार से देखेंगे, ठीक है, प्रेम कथा है। तो किनका किनका इसको देखेंगे, देवदासी सुतनुका, ठीक है, देवदासी सुतनुका एवं देवदीन। अरे देवदीन कौन है? ठीक है, ये कांसी के कलाकार है, ठीक है। तो कांसी के कलाकार देवदीन एवं देवदासी सुतनुका, इनके प्रणय गाथा का वर्णन मिलता है। इसको आपको नहीं भूलना है। A love story of Dev, Devdasi Sutanuka, ठीक है, एंड देवदीन, ठीक है, is describe on the wall of, ठीक है, जोगीमारा केव। इसको आपको नहीं भूलना है। और ये in Pali language in Brahmi script, इसको भी देखना है। तो ये जो लेख है, मैंने कहा है ये लेख जो है, ठीक है, ये पाली भाषा में है <clears throat> और ब्राह्मी, ठीक है, ब्राह्मणी, ब्राह्मी, ठीक है, ब्राह्मी लिपि में है। इसको आपको नहीं भूलना है, ठीक, क्लियर है। तो मैं एक बार फिर से रिवाइज करा दूं, ठीक है। हम लोग अभिलेख पे चल रहे हैं। अभिलेख में मैंने कहा है रामगढ़ की पहाड़ी के बारे में देखना ही देखना है, क्योंकि ये जो हम लोग बात कर रहे हैं ये मौर्यों की पुरातात्विक धरोहर है। और ये इसलिए भी देखना है क्योंकि यहाँ के जो लेख हैं वो प्राकृत भाषा में है, ठीक है, ठीक है, या फिर पाली भाषा में है। और आपके देखेंगे ब्राह्मी लिपि में, प्राकृत भाषा नहीं है, पाली भाषा में है और प्राकृत जो आपके ब्राह्मी लिपि में है। क्लियर है। जो पाली भाषा है और फिर ब्राह्मी लिपि है, ये मौर्यों से संबंधित है, ये मैं कहना चाह रहा हूँ। तो सबसे पहले हम लोग अभिलेख देखें। अभिलेख में रामगढ़ की पहाड़ी देखें और रामगढ़ की पहाड़ी के बारे में दो फैक्ट आपने शुरुआती लेवल पे देख लिया है। एक आपके मेले, ठीक है, मेले, इसके बारे में it is organised on the first day of Ashadh month, इसके बारे में भी आपको मैंने बता दिया है कि आषाढ़ माह के पहले ही दिन, ठीक है, इस मेले का आयोजन किया जाता है, जिससे मेघदूत, मेघदूतम जो है इससे संबंधित है, जो कि कालिदास की एक कंपोजिशन है, उनकी एक रचना है, ठीक है। तो कालिदास के द्वारा रचा गया मेघदूतम जो है इससे संबंधित है या फिर रामगढ़ की पहाड़ी से संबंधित है, ऐसा कह सकते हैं।
रामगढ़ की पहाड़ी में दो गुफाओं का जिक्र मिलता है, इसके बारे में मैंने बताया है, जोगीमारा की गुफा और एक, एक हो गया आपका सीता बेंगरा गुफा। तो अभी हमने जोगीमारा की गुफा के बारे में अच्छे से देख लिया है। हमने ये कहा है कि it is an archaeological heritage of Mauryan dynasty which, which is called also called the Varun temple. और वहीं पे हमने कहा है love story of Sutanuka and Devdin, ठीक है, is described on the wall of, ठीक है, जोगीमारा केव, इसके बारे में हमने देख लिया है। अब आता है सीता बेंगरा की गुफा। सीता बेंगरा गुफा में कुछ नहीं है, इसके बारे में एक चीज़ आप याद रखेंगे, सीता बेंगरा की गुफा ये विश्व की, ठीक है ना, बोल सकते हो आप, प्राचीनतम, ठीक, नाट्यशाला है। इसके बारे में आपको देखना है, ठीक। ये विश्व की प्राचीनतम नाट्यशाला है, इट इज़ द ओल्डेस्ट, ठीक है, थिएटर ऑफ द वर्ल्ड, ऐसा आप इसके बारे में कह सकते हो। और इसमें दर्शक दीर्घा भी है, ठीक है, दर्शक दीर्घा इन द सेंस ऑडिटोरियम एक प्रकार से, जिसमें दर्शक दीर्घा भी आ, बना हुआ है। तो ये तो रहा दो चीज़ों पे बात, याद करेंगे। इससे पहले हमने सिक्कों पे बात कर ली है, ठीक है, सिक्कों या फिर इनके सिक्के पे बात कर ली है। और इसके भी पहले आप याद रखेंगे तो अब तक तीन प्रमाण हो चुका है, ठीक है। मैं फिर से एक बार शॉर्ट में बता दूं, मौर्य काल जो है, ठीक है, मौर्यों का प्रभाव जो है छत्तीसगढ़ के अंतर्गत था, इसके बारे में आप नकार नहीं सकते हैं। और इनके बारे में प्रमाण हमने क्या क्या देखे, सबसे पहले अशोक के अभिलेख देखे हैं, ठीक है। अशोक के अभिलेखों से यहाँ ज्ञात होता है कि कलिंग और रूपनाथ वाला, ये चीज़ हमने देख लिया है कि ये अशोक के साम्राज्य के अंतर्गत शामिल था, उसके आधार पर यहाँ निष्कर्ष निकाला जाता है, ये कहा है। सेकंड चीज़ हमने सिक्के के बारे में देख लिया है इससे पहले कि कौन कौन से सिक्के इनके प्राप्त होते हैं, कॉपर इन, ठीक है ना, सिल्वर, इसके बारे में आपने देख लिया, पंचमार्क्ड coins जो कि आपके यहाँ से प्राप्त हुए हैं चार जिलों से, उसके बारे में हमने देख लिया था। उसके बाद हम अभिलेख के बारे में अभी अभी देखा है, ठीक है, जो कि कौन कौन से अभिलेख है, ठीक है, और कौन कौन सी गुफाएं हैं उनके बारे में हमने देख लिया, एक एक करके हमने देख लिया है। अब क्या देखेंगे, चीनी यात्री वेनसांग। इसके बाद आ, आपको थोड़ा सा मूर्तियाँ के बारे में थोड़ा सा देखना है, उसके बाद एक खत्म होता है आपका चैप्टर। तो चीनी यात्री वेनसांग, इसके बारे में हम लोग देखते हैं। चीनी यात्री के बारे में ज़्यादा कुछ लिखेंगे नहीं, ठीक है। चीनी यात्री जो हम लोग वेनसांग कह रहे हैं, ठीक है, ये आपको हो जाएगा वेनसांग, ठीक, इसके बारे में आपको ज़्यादा कुछ देखने की ज़रूरत है नहीं। इनकी यात्रा वृत्तांत है, क्योंकि यात्री हैं, बुद्धिस्ट यात्री हैं, ठीक है, जो कि चाइनीस हैं। इनकी यात्रा वृत्तांत से यहाँ पता चलता है कि जब सम्राट अशोक ने, ठीक है, छत्तीसगढ़ से होकर ये जब गुजरे, ठीक है, तो ये दक्षिण की ओर गए। तो ये इतिहास इंडियन हिस्ट्री में बहुत अच्छे से पढ़ा जाता है, ठीक है। तो दक्षिण अभियान ऐसे बोला जाता है, तो विजय अभियान, दक्षिण विजय अभियान, तो उस टाइम पे आपको अच्छे से समझ आ जाएगा कि जो अपने जीत के लिए अभियान चलाते थे, ठीक है। तो ये दक्षिण की ओर जब छत्तीसगढ़ से होकर गए तो इन्होंने अनेक स्तूपों का निर्माण कराया है, ऐसा ये चीनी यात्री, ठीक है ना, वेनसांग की यात्रा वृत्तांत से मिलती है। इसको आप सुन के लिख लेंगे। एक चीज़ मेरे को और बताना था, ठीक है, 1848 में, जो हमने अभी इसके पहले कहा है ना रामगढ़ की पहाड़ी, तो रामगढ़ की पहाड़ी की खोज कर्नल आउसले के द्वारा किया गया है, ठीक है, डिस्कवर्ड बाय कर्नल आउसले। कब किया गया है? इन 1848, इसको आपको नहीं भूलना है। तो 1848 में कर्नल आउसले, ठीक, ठीक है, आउसले या फिर जैसा भी रहे इसका, ठीक है, आउसले, कर्नल, कर्नल आउसले इसके द्वारा जो है, ठीक है, 1848 में रामगढ़ की पहाड़ी की खोज की है और जो सीता सीता बेंगरा की गुफा है इसकी खोज की है। तो रामगढ़ की पहाड़ी जब उन्होंने ढूंढ निकाला है, इसका मतलब यह है कि उनके द्वारा जोगीमारा गुफा, सीता बेंगरा गुफा, इनकी खोज उनके द्वारा किया गया है। तो रामगढ़ की पहाड़ी की खोज किसने की है आपको पूछा जाए तो क्या बोलेंगे? कर्नल आउसले के द्वारा किया गया है, 1848 में किया गया है, ठीक है, इसको नहीं भूलेंगे। एक चीज और, जो लेख मैंने अभी अभी कहा है देवदासी, ठीक है, सुतनुका, ठीक, सुतनुका और फिर आपके देवदीन, इनके बारे में कहा है जिस लेख में देवदासी, सुतनुका एवं देवदीन इसके प्रणय गाथा का वर्णन है, ठीक है, उस लेख की जानकारी देने वाला संतलाल कटोर कटारे है, ठीक है, संतलाल कटारे। ये दो नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको याद इसको रखना ही है, ठीक है, इसको नहीं भूलना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। एक है आपका संतलाल कटारे, एक है आपका कर्नल आउसले। कर्नल आउसले ने अठारह सौ अठारह सौ अड़तालीस में रामगढ़ की पहाड़ी की जानकारी दी है, ठीक है ना। और फिर आप सीता बेंगरा और जोगीमारा गुफा को भी इससे जोड़ सकते हो। संतलाल कटारे के बारे में सिर्फ मैंने ये कहा है कि जो आपकी लेख है, ठीक है, गुफा की जो लेख है उसके बारे में जानकारी किसने दी है? संतलाल कटारे ने दी है। तो ये दोनों के बारे में आपको अच्छे से देखना होगा। चीनी यात्री वेनसांग के बारे में मैंने कहा है, इनकी यात्रा वृत्तांत से यह ज्ञात होता है कि जब ठीक है, सम्राट अशोक जो है छत्तीसगढ़ से होकर दक्षिण की तरफ गए तो उन्होंने अनेक स्तूपों का निर्माण कराया था, इसको आपको देख लेना है। अब इतनी चीज़ें खत्म होने के बाद स्कल्पचर के आप, आपको देखना है, मतलब आपको सिर्फ मूर्तियां आपको देख लेनी है। तो कोटाडोल के बारे में आप देख लेंगे, तीन चीज़ आपको याद रखनी है, एक एक करके आपको देख लेना है। एक कोटाडोल है, कपाटपुरम है, तुरतुरिया है, ये तीनों को याद रखेंगे तो आपका काम हो जाएगा, जो कि विशेष तौर पे हम लोग बात कर रहे हैं। कोटाडोल में देखें तो मौर्यन रिलेटेड स्कल्पचर्स, ठीक है, have been found from Kotadol MCB, इसको आपको नहीं भूलना है। तो मौर्यकालीन, ठीक है, ठीक, मौर्यकालीन जो मूर्तियां, ठीक, कहां से प्राप्त हुए हैं? कोटाडोल के एमसी, मतलब एमसीबी के कोटाडोल से प्राप्त हुए। एमसीबी मतलब मनेन्द्रगढ़, चिरमिरी, भरतपुर, स्पेशल है ये, स्पेशली ये भरतपुर में है, ठीक। सेकंड चीज है कपाटपुरम सरगुजा, ठीक है, ये सरगुजा, सरगुजा का क्षेत्र है, इसको नहीं भूलेंगे। सरगुजा का क्षेत्र कौन सा? कपाटपुरम। यहां से अशोक के लाट मिले हैं, <clears throat> अशोक के लाट मिले हैं। तुरतुरिया क्षेत्र में अनेक, ठीक है ना, बौद्ध विहार हैं। एक इनके अनुसार है, इस एक इनके इसके बारे में एक चीज लिख लेंगे, हीरालाल, ठीक है, राय बहादुर हीरालाल के अनुसार, ठीक है, इस क्षेत्र में, तुरतुरिया क्षेत्र में, ठीक है, अनेक बौद्ध विहार हैं, इसको भी आप नहीं भूलेंगे। तुरतुरिया क्षेत्र आपको पता ही है कहाँ पे है, बलौदा बाजार, ठीक है, बलौदा बाजार है, और ये महासमुंद में कुछ क्षेत्र फैला हुआ है, ठीक है, इसके बारे में आपको नहीं भूलना है। तो ये तरह आपका मौर्यन एम्पायर जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं, स्पेशली सिक्कों, सिक्कों को नहीं भूलना है। और फिर आपको जोगीमारा गुफा जो इंपॉर्टेंट हो सकती है, ये दोनों से ही आपको, आपको क्वेश्चन पूछे जाएंगे, मतलब पूछने के आसार हैं, यहीं से ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं। स्पेशली सिक्के, सिक्के को नहीं भूलेंगे, एक एक करके उसको देखेंगे, उसकी, इसके प्लेस को ही देखेंगे, सिर्फ जिला पढ़ के नहीं छोड़नी है। अकलतरा, अकलतरा ठठारी, इसको आपको याद रखना है, उड़ेला, फिर आपका तारापुर हो गया, फिर आरंग, जो जो और एक बार है, ठीक है। तो ये जो प्लेस है इनको आपको याद रख लेना है और कौन कौन से जिले से संबंधित है इसको देख लेना है। तो इस प्रकार आपका मौर्य काल समाप्त होता है। मौर्य काल का जो प्रभाव है छत्तीसगढ़ में ये आपका समाप्त होता है। हालांकि इसे इंडियन हिस्ट्री में बहुत अच्छे से डीप में जाके पढ़ना होता है। तो नेक्स्ट और वीडियो मैं आपके लिए लेके आऊँगा जो कि इसके आगे वाले टॉपिक रहेगी। एक एक करके हम लोग वन बाय वन जाएं। इससे पहले भी कुछ कुछ टॉपिक कवर हो चुकी है, ये आपकी शायद चौथा या फिर पांचवा वीडियो हो सकती है। इतिहास को धीरे धीरे हम लोग खत्म करेंगे और थोड़ी जल्दी वीडियो लाने की कोशिश करेंगे। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे जो भी नए हैं, और वीडियो को शेयर करेंगे ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच पाए। I wish you all the very best, thank you so much.